हालो एवरिवान वेरी गूद इवनिंग तो अलो प्यू जल्दी से एक बार कनेक्ट करेंगे फटा फट से आईएगा मुनना लोग ओडियो वीडियो का गन्फम कहिएगा यार लाइब नाव स्वागत आप सुभिगा और आज हम बात करेंगे अपना देखिए लास्ट ताइ कि उनके बारे में कुछ दो चार कॉश्चन मैं पर्माऊंगा तो उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे अपने टोपिक को एंडिंग की तरफ आज इसको लेके चलेंगे ताकि फिजिकल स्पेक्ट्रोस्कोपी के एक बहतर समझ आपकी बनी होगी आपने अगर प्रिवियस लेक पता है क्लासीज लोग मिले लोग कोड के लिए आपको भी कैम 10 कोड यूज करना पड़ेगा फर्स्ट टाइम अगर आप विजिट कर रहे हो ठीक है यह आपको इंट्रक्टिव लाइव क्लास पोल रेज एंड का ओफशन नेवर मिस क्लास लेक्टर नोट्स एनिटाइम एन सारे फीचर्स आपको क्या मिलते हैं स्पैसल क्लासीज के उपर दोस्तों मिलते हैं अगर मैं यहां बात करूं तो आप देखोगे इस पैसल क्लासीज के अंदर जी ओसी का लेक्टर नंबर अपना पंदरा चल रहा है यह कल हो चुका था आज हम कोश्चन्स डिसक्स करेंगे इन औरगनिक क्यमेस्ट्री के है हैं अज आपके लिए क्या रहेंगे कि उश्चन्स खेंगे इन औरगनिक के रागनिक की तो आप इन्रोल कर सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में राज़ेसक्मर मरके नाम से क्या मिल जागग आपको प्रोफा ilex मिल जाएगा वहां इसके अलावा देखिए यह सारे लेक्टर्स आप देख सकते हो यूवी का 6 से 7 लेक्टर हो चुका है जी ओसी के 15 लेक्टर हो चुके है इसके अलावा देखिए यह वाले जो प्रियास टे सिरीज पार्ट सी जो कि 16 नुवंबर से स्टार्ट है इसके अलावा मैथेमेटिकल साइस का 13 नुवंबर से मोग टेस्ट फुल लेंथ मोग टेस्ट स्टार्ट है दस नुवंबर से क्या है लाइफ साइस का नया बेच फिर स्टार्ट है और अगर हम बात करें TIFR फिजिक्स के लिए पीवाइक्यू का जो मेरा थन से 15 नुवंबर से वो भी स्टार्ट है इसके अलावा अगर बात करें तो वो सब्जेक्ट के लिए पार्ट ये जो कि कंपल्सरी पार्ट होता है एपार्ट कंपल्सरी इंदासेंस की इंपोर्टन्ट होता है एक्जाम को करेक करने के लिए आपके लिए इंपोर्टन्ट होता है उसके बारे में उसमें भी आप इंडोल कर सकते हो कोड आप यूज़ कर सकते हो Bcam10 for 10% discount प्लस subscription पे और इसी के साथ के साथ है special classes को unlock करने के लिए भी दोस्तों आप क्या कर सकते हो यूज़ कर सकते हो इसके अलावा देखिए अगर हम बात करें features की live classes में test series unlimited access structured course या आपको plus iconics दोनों के उपर मिलता है दोस्तों और अगर हम बात करें सिर्फ और शिर्फ iconics के जो features है उनमें personal coach, study planner, weekly review sessions, study booster sessions personalized doubt solving, SOP और अगर हम बात करें preparatory study materials की ठीक है इन सब के बारे में क्या कर सकते हो आप एक बार chat का थोड़ा सा confirm किजिएगा audio video बिल्कुल clear है क्या दोस्तों एक बार audio video का बिल्कुल clear है क्या ये confirm किजिएगा सभी मुनना लोग चलिए जी अगर सब कुछ ठीक है तो हम आगे बढ़ जाते हैं और आगे आपके लिए ये information है कि सबसे पहले तो देखिए हैं आपके मुबाइल भी होना चाहिए क्योंकि एप के दुआरा आप special classes जो की free classes है उनका फाइदा उठा सकते हैं देख सकते हैं बिल्कुल free of cost है उनका कोई charges नहीं होता इसके अलावा जो plus subscription है वहाँ आपको plus के अंदर चार टाइप का है तो यहाँ आप देखोगे सब के उपर आपको क्या मिलेगा 10% discount होता है हर किसी के उपर अगर आप referral code गीजगा 10% discount भी चाकरोगे पाऊगे किसके उपर है प्लस के उपर दोनों के उपर क्या रहेगा आपके लिए 10% discount रहेगा बग्सबंटी regarding appropriate content है दोस्तों ठीक है आपको लगता है कहीं inappropriate content है तो आप क्या कर सकते हो challenge कर सकते हो और शाम को 6 बज़े मिलेंगे हम 6 pf inorganic questions के साथ inorganic questions के साथ ठीक है जल्दी से आजेगी आफटाफट से तो ले चलता हूँ मैं आपको अपनी जो स्लाइड है उसके उपर सबसे पहले तो मैं एक कोश्चन आपके साथ डिसकस कर लेता हूं जो कि हमने अभी तक पढ़ा है उसके बेस पर हम कोई कोश्चन एक डिसकस कर लेते हैं ताकि पता चले कि तुम कितना समझ पाएगो अभी तक जल्दी से अंसर करेंगे फटा फ़र्जी यह अपना लास्ट टाइम का था यह रमन से यह लास्ट टाइम तक किया ही आधा हमने इस ठीक है अब चलिए सबसे पहले तो एक प्रीविएश शेर कोश्चन है आपके लिए पहले उसको थोड़ा आंसर दीजिएगा मिरको ताकि जुक्षेर कोश्चन है इस कोश्चन का धिजिए गा मिरको प्रीचिंट मिरको एगा कोश्चन इन इन डाप यो जो किया है उसके सच्पे आई इन डाप्योर कि रोटेशनल तो लमन करेंग पांग प्रेशनल रववन स्पेक्त्रम को अर्व फिक्स्टीन ओटु लेक्ट्रोनिक ग्राउंड स्टेट इज त्री सिग्मा जी ट्रांजिशन तू और फरोड तू और फरोड क्या होगा बताना है आपको पहला अप्ष्ण आपके सामने है दोस्तों इवन J Line इवन J Lines इवन J Levels बोल सकते हो और Lines बोल सकते हो इवन J Levels are missing वी बोल रहा है और J Levels are missing Levels are missing next I have to pass all J levels appeared और लास्ट ऑप्शन आपके पास में है D none of the J Levels appeared जलती सांसर करेंगे फटा फटा से इस क्वेश्चन का जलती सांसर कीजिएगा ये क्वेश्चन आया हुआ है जलती सांसर करो सभी फटा फट से एक बार ये क्रिएगा या आंसर करिएगा फटा फटा से क्या रहेगा ये लिग्राम चैनल पर आपको शेयर कर दीगे ये वीडियो जल्दी से आंतर करतो वर्ष पड़ा परजी इसका क्या होगा वेरी गुड आफ्टरनून वेरी गुड आफ्टरनून वेरी गुड आफ्टरनून जल्दी सांतर करो फड़ा परजी क्या रहेगा अंसर प्योर रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रम ऑफ 1602 उस एलेक्ट्रोनिक ग्राउंड स्टेट इजिए 3 सिगमा वन जी ट्रांजिक्शन टू क्या रहेगा अंसर आ रहा है मेरे पास है इवन जे लाइन्स आ रहे है मिशिम आव देखो लास्ट टाइम तुमको करवाई थी यह बात मैंने सबसे पहले इस न्यूक्लियर स्पिन हमें उसकी पता होना चाहिए आई न्यूक्लियर स्पिन क्या होगा 1602 के लिए आई क्या हो इजामिनर ने मेंशन ही कर दिया है तो यह सारी चीजे मैं डिस्कस कर चुका हूं लिखवाया भी था तुमको लास्ट में एक स्लाइड बनवाया भी था अगर वो तुमको ध्यान होता हो यह वाला स्लाइड यह रहा है ओटू के लिए इवन जे लाइन्स आर मिसिंग इसने क्या यह वाली बात समझ में आई सबको जल्दी से बोलतो पड़ा पड़ से यही क्या था क्वेश्चन था जो पूर्शन बचा हुए ना पहले उसको कवर कर लेते हैं जल्दी जल्दी फिर दो तिन कोशन भी प्रैक्टिस कर लेंगे जो पूछे गया है जैसे यह वाला क्वेश्चन अब आपको आईडिय हो गया खांके क्योश्चन कैसा आता है हमने किसका कर लिया था ह। क्लिक के सारे मेंने कल आपके साथ डिसक्स कर लिए थे अब दो तिन चीज़े हैं जो उनको डिसक्स कर लेते हैं उसके बाद ताकि आपको कोई और कही प्रोब्लम है ना है बोलिए जल्दी से पटापढ़ से यहां तक किसी को कोई डाउट देखो लास्ट पाक्ति today चेल के पिर सब्सक्राइब बन्कार करिए था या HOL C फ्सफ्स य्शिवर नंगे श्फ तोक मेंस क्या तोटेशल यहें मिलेगी इस के लिए तुमको गोल बहुता था N0 से N1 प्लस माइनस 1 अपने पास क्या रहेगा एक ही जो fundamental bend होता था वही consider करेंगे ना हमको overtone मिले कि ना कुछ और मिलेगा Good evening sir कैसे है मैं बढ़िया जिया बताईए यह बताईएगा यहाँ तक कल तक का मामला समझ में आगे था ना आपको यह चीज़े समझ में आगी थी ना last time हमने यह discuss कर लिया था यहाँ तक rotational रमन तक मैंने क्या बोला था क्या बचा हुआ है vibrational rotational रमन तिन्नों का एक साथ बचा हुआ है तिन्नों का एक साथ बिलकुल असान है तिन्नों का एक साथ पढ़ना और भी असान है क्यों है यह और असान देखो अगर मैं बात करता हूँ rotational vibrational plus रमन rotational, vibrational और रमन स्पेक्ट्रोस्कूपी रमन स्पेक्ट्रा अगर इसके स्पेक्ट्रा को पढ़ना है तिन्नों को एक साथ पढ़ना है तो आपको याद रखना है selection rule क्या है याद रखोगे पहले तो selection rule के बाद कर लेते हैं selection rule selection rule जो vibrational भे था delta n is equal to plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 and so on यह तो था अपना vibrational के लिए delta j का value तुमको पता कितना था plus minus 2 था आर यह बात समझ में अब देखो अब यहां जो मैं consider करूंगा वह एक ही consider करूंगा जीरो से वन वाला क्या करूंगा जीरो से वन वाला यह तुमको बता रखता है कि fundamental band को क्यों consider करते हैं क्योंकि ground level से first excited state पर जो होता है वह क्या होता है हाई intensity का band होता है हाई intensity होती होती है यह बात clear हो रही है अब मुझे इन तीनों के लिए जब डेल्टा यह निकालना हुगा डेल्टा यह निकालना हुगा वह किरीद दो लेवल के बीच की transition का जो सारी चीज़े सब में काम किया तना वह यहां करना है इसके बाद हम अगला ज कौन से लेक्चर के बात कर रही हो है वो कर चुके सिवानी मिश्रा जी वह तो वह पीछ अजी होटभ भी मिलता है होवर्टोन भी मिलता है वो सब कर चुके भोट बेंड ओवर्टोन वो सब मने बता चुका हो कब मिलते हैं ओवर टेंट मैंने सारी चीज़े पढ़ाई है तुमको फंडामेंटल पढ़ा है साथ में वाइबरेस्जेंद की रमन पढ और में ने जो आपको बोलiffs एकंड रिख तर्मर्टेंद के बैक गरिजिन कै SPECान हमने केसे अगर सब्सक्राइबरेस्ट द्रौर बते हैं वह इसके अंदर हमें मिलती है उनित्य ऑफेलमेंटल in updates भी मिलता है उसके अलावा पॉर्टेंटल के साथ हम को क्या मिलता मिलता है wahrscheinlich के वाक किति नहीं ऑफ मैंनेक की नि डिख्ट सिरफ एक sandwichesad पता है यहां बिषस्छांगे निकालना होगा मैं कहता हूं कि इतनी स्देखो वाइक यह मेरे पास निए आप ले ले चैहां लोग altogether विणसे अपर और तो उसके अंडर निकालना था शिफ्टी तो निकालना था इसकी value हमें पता है क्या ती थी last time हम करके हैं fundamental band की w e minus 2 omega e x e ये बात तो समझ में आ रही है और इसके लिए तुमने क्या निकाला था 4b करके याद आ रहा है ना सबको अरे किसी को याद है की नहीं है 4b j dash plus 3 by 2 ये वाली चीज़े ओल्रेडी हम कर चुके तो अब आपको पीछे वाली चीज़े याद नहीं है तो आप मैंने पहले भी बोला था एक्जामिनर लास्ट से कोश्चन क्यों पुछता है क्योंकि स्टार्टिंग वाली चीज़ तो ओल्रेडी आगे इन्रोल होगी तो उसके बेस पे आप आंसर करते हो अब डेल्टा जे की वेल्यू अब जैसे यहां वारे पास क्या था जे से जे डेस से सिंगल डेस तो जे का वाले केस में यह अपने गैफ निकालना था की नहीं निकालना था आ रहे बास समझें तो यह मेरे पास ओवराल यह कंप्लीट क्या है मिरे पास यही तो क्या है जो हम रमन सिप्ट पढ़ते थे यहां क्या है रोटेशनल प्लस वाइबरेशनल दोनों के लिए जो डेल्टा स्टॉक स्टॉक्स क्या हो जाएगी स्टॉक स्लाइन क्या हो जाएगी आब बोलोगे डेल्टा वी हमको जो निकालना है रेलेलं का माईनस डेल्टाइट करते थे यह यह तो करते थें यहां रहनेए लिद्थन रिंट्ऐ यहां पूट कर देना है यह आपके लिए स्टोक्स और एंटी स्टोक्स लाइन के लिए आ जाएगा कि इसके अंदर है रोटेशनल और रमन स्टेक्ट्रम अगर मैं लिखके बता हूं तो आप इससा सोच सकते हो यह वाला मैनस वाला क्या पनेगा देखो यह तो रेले भई मैं इसकी बात निकर रहा हूँ, यह तो बार निकाल दिया मैंने, यहां इसकी बात कर रहा हूँ, इसके formula में plus का आएगा, overall देखेंगे, तो minus का होगा, क्योंकि बार minus का side है, 2bj-2, यहां तक की बात सबको समझ में आज़े निए ती कि मैंने कुछ नहीं किया, सिरफ delta e क से उठाईए और यहां रख दी, एक बार minus की और एक बार plus की कर देंगे, बस, बोलो यार, यह था अपना rotational vibrational खतम हुआ, अब आएगा बहुत important role, अब बहुत important सा question आएगा यह के, role of mutual exclusion principle क्या होता है, rule of mutual exclusion principle, जल्दी से बताईएगा फटा परसी कितने लोगों को पता है, question बताईएगा इसका क्या होता है, इस पर question भी करवाया जाएगा आपसे, answer आपको यह देना होगा, जल्दी answer करो परसी इसका, रिखलो क्या कहता है यह कोई भी मोलिक्यूल मोलिक्यूल भै कोई भी मोलिक्यूल है जो क्या रखता हो जिस मोलिक्यूल के दा मोलिक्यूल इन वीच है सब्सक्राइब जिसके इंदर यां तो सेंट्रोफ समित्री प्रेजनी रिए वह रिख्वजेंग अन्दर क्यों यहां रिकली ते करों वर कि वी कि वजेसे विल्हें इंध्र नाकृमुक्वका कै तो इन Tout इसमampa ौप। ऐसा मोलिक्यूल जिसके अंदर या तो सेंट्रों स्मिट्री प्रेजेंट हो या उसके अंदर क्या हो इनवर्जन सेंट्रों उसके अंदर देर इज नो कोमन क्या लिखोगे देर इज नो या तो हमारे पास दोनों की दोनों ना तो आई यार के अंदर है और रमन के अंदर कोई भी कोमन बेंड हमको नहीं मिलेगा अगर किसी के अंदर सेंट्रों स्मिट्री प्रेजेंट है अगर किसी molecule के अंदर center of symmetry present है तो उसके अंदर अगर IR active हुआ अगर कोई बेंड IR active हुआ तो रमन क्या होगा वो बेंड रमन inactive होगा क्या होगा रमन inactive होगा अगर कोई IR inactive हुआ कोई बेंड IR inactive हुआ अगर IR नहीं हुआ तो वो कमन क्या होगा पहले भी हुआ घर इंवर्ज़न ओप सेंटर हो या सेंटर ऐसमझ्री तो उस मॉलिक्यूल के इप हुआ तो रमनछय हुआो यां तक की भास की अती है एक्जम्पल से समझ अर्प से समझ लिया ळDRब जेए इस यो टु मोलीक्यूल है हमारे पास स्पोच करो हमारे पास क्या है सियोटू मोलीक्यूल है और सियोटू मोलीक्यूल में तुमको पता है कि अगर मैं स्ट्रेच करता हूं बोंड को अगर क्या करता हूं स्ट्रेच करता हूं को स्मिट्रीकली अगर मैं स्मिट्री के लिए स्ट्रेच करता हूं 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 स्मिट्री के लिए स जोगा क्या स्मीृत इस हम स्ठेशिंग के दोरान डिख स्ठेश के दोरान है अगर मैं इसका बस ट्रेच करता हूं अच्छा आपने तीन चार चीजे पड़ी थी एक आम ग्रोश komt लूंट पढ़ते हैं बार-बार स्टाइब उह कहता है अगर किसी बाइब्सेंट हो रहा है वाइब्सेंटर करें और तक किसी मोलकीय ऐण्दर अगर स्ट्रेचिंग के दवरान उसका data नाची चाहिए कि तो आप क्या बोलोगे इस केसे अगर यह आ इक्टिव हैं अगर हम क्या कर ले एस मिट्रिक कर ले क्या कर ले एस मिट्रिक स्ट्रेशिंग के बाद कर ले एस मिट्रिक स्ट्रेशिंग के केस में क्या हो जाएगा आयर एक्टिव हो जाएगा रमन इनेक्टिव हो जाएगा भई एक को हमने बॉंड को बढ़ा कर दिया एक को छोटा कर दि रमन क्या हुआ इनेक्टिव होगा बोलो यहां तक की बात कितने लोगों को समझ में आई जुआ जल्दी से बलो बड़ा पर से बिल्कुल बोल रहे हैं यस सर सही है जी यस केलियर है ओल केलियर जल्दी जल्दी बोल दो सभी कि कलियर है सबको एक कोशन का अंसर करेंगे सभी, एक कोशन का अंसर करेंगे सभी, एक कोशन का अंसर करिएगा सभी, कोशन का अंसर करिएगा आप सभी, कोशन कहता है इंदा वाइब्रेशनल इंदा वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रा वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रा ओप सियो टू दा नंबर ओफ फंडामेंटल नंबर ओफ फंडामेंटल वाइब्रेशनल मोड वाइब्रेशनल मोड फंडामेंटल वाइब्रेशनल मोड से कॉमन इन बोथ इंफ्रारेड एंड रमन आर ओप्शन ए है ऑप्शन करेंगे फटा फटा फट से कॉस्चन का कितना मुनना लोग आंसर करेगा इसका जल्दी से अंसर करते हैं फटा फट से, क्या रहेगा इसका आंसर, इस कोश्चन का क्या रहेगा आंसर, बोला जाए मुनना लोग सभी के द्वारा, आई यार एक्टिव रमन इनेक्टिव बिल्कुल सही बोले हो एकदम एकदम परफेक्ट, एकदम क्या बोले हो, परफेक्ट बोले हो, कि तीन आ रहा है जी तीन आ रहा है कि शिवानी का रहा है तीन थ्री बाक्य मुन्ना लोग बोलेंगे कि सभी आंसर करेंगे भी शिवानी के अलावा किसी का आंसर नहीं आया अभी तक क्या होगा कोई मुन्ना आंसर करना चाहेगा कोई मुन्ना इच्छुक है आंसर करने के लिए कोई भी आंसर नहीं कर रहा है यार क्या कर रहे हैं देखो सुनो मेरी बात अभी तुमने देख के आए अभी तुमने क्या कहा mutual exclusion principle क्या कहता है कि कोई भी common band नहीं होगा mutual exclusion principle की लाइन अभी तो लिख्किया है no common band थोड़ा सा ध्यान से पढ़ो थोड़ा सा ध्यान से क्या बोला था mutual exclusion principle है अगर किसी molecule के अंदर center of symmetry है center of inversion center है symmetry तो हमारे पास ना तो IR और रमन के अंदर कोई भी band common नहीं होगा यहीं तो कोश्चन था वस यहीं तो कोश्चन है vibrational spectrum of CO2 the number of fundamental bonds are common in both IR and Raman बोलो यार तोटल की बात ही नहीं कर रहा हूं कहां बात कि है टोटल का कुछ पुछा ही नहीं है मैंने क्या पुछा है कि रोट vibrational mode common in Raman and IR दोन्नों में कितने point common होंगे यह पुछा है कितने होंगे क्या होंगे वह तो बात ही नहीं कि common कितने होंगे वस यह बताओ common अभी mutual exclusion principle क्या कहता है common कितना होगा अरे लेक मुन्ना यह नहीं पूछ रहा कितने होते हैं मैंने यह पुछा है क्या भई vibrational में कितने mode होते हैं तुम्हारा अंसर तब आता मैंने यह पूछता कि CO2 का vibrational mode में fundamental bond में कितना band मिलता है यह question तब बदल जाता पूरा अगर यह होता तो वह बात अलग है तुम question नहीं समझ रहे हो मैंने यह पूछा भी मैंने यह थोड़ा नहीं कि कि CO2 का fundamental wind जीरो आता है मैंने यह बोला कि कि vibrational iR के अंदर जीरो आता है मैंने यह बोला क्या मैं यह बोल रहा हूँ कि vibrational mode common common in both IR and Raman तुम सिरफ किसकी बात कर रहे हो तुम इसके बारे में बात कर रहे हो तुम सिंगल होगा answer कोई 2 बोल रहा है कोई 3 बोल रहा है कोई 4 बोल रहा है answer क्या होगा 0 होगा statement पढ़ो ध्यान से मुझे पता है तुम सब को वही लगा होगे तुम 3 and minus करके वो जब IR की बात होती है common jump कि यह यह पढ़ाया है इसलिए question करवाया है कि mutual exclusion principle यह कहता है अगर किसी molecule के अंदर center of symmetry present है center of symmetry present है तो उसके अंदर mutual के अंदर कोई भी अपने पास बेंडे common नहीं होगा यहां तक की बास मुझे आई तो बोलो अब देखो next अपने पास electronic आता है electronic spectra electronic spectra electronic spectra वैसे तुमने सारा देख रखा है कि electronic इनके लेवल होगे उनके अंदर क्कौसे और सिरूपे से और मायब्रेश होगे यह चीज हम बात-बार डिसकस कर चुके हैं है अब जो इंपोर्टन चीज है होँढ मैं आपके साथ वाइब्रेशनल पोर्स चा वाइबुरेशनल सामने आता है वाइब्रेशनल कोर्श कीओ बलो बटा पर से बूलो बैई क्वाज्बुर्ट बढ़िए बोलो बढ़र क्या होता है इसके अंदर जल्दी से बोलो इसका मतलब यह है कि मेरे पास यह है electronic levels यह क्या है electronic levels है और इन electronic level के अंदर यह मेरे पास क्या है vibrational levels यह क्या है red वाले क्या है अगर तुम एक को विडश मानोंगे शो मानते को वी डबल डेस किसी ऐक को या तुम इसको डब Um जिते क्या हों है तो यह मेरे पास क्या होंगे वीडश में रहे हैं व क्या पόςला यृइज व वी डबल डेश, वी डेश, इनका वेल्यू होगा ना कुछ ना कुछ है, 012, 012 ऐसे, आ रहे हैं बाद समझे, और यह तुम्हारे पास electronic levels है, यह तुम्हारे पास क्या है, electronic levels है, जिनको भी तुम क्या बोल सकते हो, वी डबल डेश, यह वी डेश, बोल सकते हो, यह वी डेश है, तो नीचे वाला वी क्या होगा, वी डबल डेश होगा, यह ground level है, तो यह excited level है, यह second excited level, यह समझा रही है, इसके अंदर क्या होगा, देखो, मेरे पास एक वी डेश होगा, उसके respect में उन्हें e डेश माल लिया, एक वी डेश है, तो उसके respect में e डेश माल लिया, यहां तक की बात समझा रही है, मतलब क्या है, कि अगर मैं एक को excited state बोलता हूँ, तो एक को क्या बोलता हूँ, ground state बोलता हूँ, जिसमें मैंने double day किया, उसको मैंने ground state बोल दिया है, और दूसरे वाले को मैंने क्या बोल द इस vibrational level से इसमें, इससे, इसमें, इससे, इसमें यह वाले, मतलब एक ही level के अंदर जो rotational level है, एक ही level के अंदर, जितने rotational levels है, उनके अंदर क्या हो रही है, transitions, अब जो मैं बात कर रहा हूँ, वो किस की कर रहा हूँ, एक level के vibrational level से transition, दूसरे electronic level के vibrational level के बीच में, एक level के vibrational level से transition किसी दूसरे electronic level के vibrational levels के बीच में यह vibrational levels अलग है ना और यह अलग है इनके बीच में आपस में जो electronic transitions होंगी आ रहे यह बात समझ में इन vibrational levels के बीच में कोई भी selection rule नहीं होता कोई भी selection rule नहीं होता transitions के लिए मतलब सारी की सारी transition सारी की सारी allowed होती होती है क्या होती है सारी की सारी क्या होती है allowed होती है all the vibrational transition levels are क्या बोलोगे all vibrational all vibrational transitions are allowed all vibrational transitions are allowed यहां सारी की सारी जब level ही बदल गया electronic level ही बदल गया तो यहां क्या होता है सारी की सारी क्या होती है possible होती है जितनी transition होंगी वो सारी possible होगी, यहां से यहां होगी, वो भी possible होगी, यहां से यहां होगी, वो भी possible होगी, सारी possible होगी, अब एक बात आती है, इसमें दो अलग terms है, वो उनको ज्यान से समझना, इनके अंदर जो type के आपको lines मिलती है, एसे lines में दो category की line मिलती है, two type of line, two type of line, एसे spectrum में आप आँको दो ट्रेकि लाइन्स मिलती है एक को क्या बोलते हो मौने प्रोग्रेयसिव् क्या बोलते हो मैं प्रोगरेशन बोलते हो मझार्ण लिखेर एक होती है progress lines एक होती है sequence lines क्या होता है progress lines और sequence lines अब देखो दोन्हों में difference क्या है पहले difference देखो मेरे पास कोई भी ए या आइधर कुछ भी लिग लो कि अगर वी डेष और वी डेषफर दोल नंबर होंगे न देखो यहां अगर मिरे पास यह वी बात समझ में आ रही है तुम को मैं बोल रहा हूं कि मेरे पास दो लेवल है और दो लेवल के बीच में कछ ना कुछ एक अश्क एसा माल तो के पहला लेवल है जो ग्रीण वाला तुमको दिखाई दे रहा है एक यह वाला लेवल है जो थोड़ा उपर है पे है electronic level है उसके बाद एक और कोई level है उनके बीच में जो rotational levels है ना उन levels के अंदर रही दूसरे electronic level के transition उनके साथ हो रहा है यहां तक के बाद सबको clear होनी चलिए अब इनके अंदर दो type की lines आपको नाम दो category से इनको क्या करते हैं डिवाइड करते हैं जो यह transitions होंगे ना इनको दो तरह से क्या करेंगे हम क्या करेंगे consider करेंगे वह कौन कौन सी है एक तो अपने पास होगी progression progression में क्या होगा देखो दोनों मेंसे वह दो टाइप के vibrational number होगे एक मेरे पास VDs है और एक VDs है दोनों मेंसे किसी एक को fix रखना है किसी एक को क्या रखेंगे fix रखेंगे वह मालों मेंने क्या कर दिया इसको fix कर दिया VDs को क्या कर दिया fix कर दिया fix का क्या मतलब है भई fix का मतलब देखो यहीं बता देता हूं साथ के साथ क्या मतलब है पहले इसको progression वाले को खतम कर लिते हैं प्रिक्स का मतलब यह है कि यह आपके पास क्या है कोई लेवल से यह आपके पास क्या है लेवल से यह आपके पास क्या है इलेक्ट्रोनिक लेवल से यह वाले यह वाले आपके पास इलेक्ट्रोनिक लेवल से और यह आपके पास कौन से है वाइब्रेशनल लेवल से यह आपक तो एक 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 लेक्ट्रोनिक लेवल है और इसका इधर वीडेस इसका मतलब क्या है कि एक को क्या रखना है एक को क्या किया है तो जो सारी ट्रांजिशन्स होगी वो कैसी होगी यह वाली ट्रांजिशन्स होगी माली दिये यह वाली हो गई यह वाली हो गई इसमें देखो हर बार ट्रांजिशन्स के दोरान क्या नजर आ रहा है तुमको वीडेस का क्वांटम नंबर तो फिक्स है वीडेबल डेस जो लिया है मैंने यह वाला तो फिक्स कर दिया यह लेव जेंज कर सकते हो बोलो यहां तक के बाद समझ में आई कि नहीं मतलब क्या। मैं कैसे दिखाए इनके लाइनस को तुम कैसे दिखाऊगी मतलब सुधा मुझे वपताना हो कि ट्रांजिघ्व से कर सकता हुआ अब इनमें से कौन सा पोसिबल नहीं होगा वह बताना तुमको तुमको यह बताना ये इनमें से कौन सा पोसिबल नहीं होगा कैसे मैंने यानलाइवल्स लिखे तुमारे सामने कुछ V V double dash ठीक है, V double dash मैंने fix रख दिया, इधर मैंने कहा 2 V double dash, मैंने लिखा 1 V double dash, मैंने लिखा 3 V double dash, ऐसे-एसे मैंने ये levels लिख दिये, इनमें मैं क्या बोलूँगा, मेर पास progression में कोन है, प्रोग्रेशन में कौन है मुझना आप बोलोगे sir V लेस्ट तो क्या है प्रोग्रेशन में प्रोग्रेशन का मतलब क्या है कि वह चेंज हो रहा है को इनमें से कौन सा वेलिड नहीं है कौण सा valid नहीं है, कौण सा valid नहीं है, इन में से, अगर इन levels को मैंने जैसे आपको बता है, बहिए मैंने ये बोला कि नीचे वाला level जो है ना वो मिने fix कर दिया, भे मैं मेरे पास तीन level है, electronic level, तीन level मतलब एक, ये Elektronik level, ये E1 है, तो ये E2 है, और ये E3 है, और इनके बीच से ठ्राइशन किया इहां बेपों सा एक वैलिड नहीं होगा यह आर पास एक दो तीन चार इनको ओप्सन ही मान लीजिए A, B, C, D और वेलिड नहीं है वो बता दीजिए गा यह A है यह B है यह C है और यह D है कौन सा वेलिड नहीं है इनमें से A, B, C, D में से कौन सा वेलिड नहीं है वो बता दीजिए बस Very Good Afternoon Parole Very Good Afternoon V Double Dash Fix है हां जी V Double Dash Fix है V Dash क्या है Progression में V Double Dash क्या है प्रोग्रेशन में V Dash Progression में Zero और V Double Dash आ रहा है किसका पंमीगा बोलो कैसे कैसे बोलो कैसे Region भी हमको चाहिए Region चाहिए हमको Region हमको Region चाहिए Region भी बता दो answer तुम्हारा एकदम ठीक है Zero से V Double Dash क्या होगा आप नहीं होगा क्यों नहीं कि यह बान के चलो पहले बात सुनो वी जीरो का मतलब तुम क्या कहते हो अगर मैं तुमको एसे लिखूं यहां अगर मैं यहां तुम्हारे लिए इसे ग्राउंड एसे वाइब्रेशनल लेवल्स बनाता हूं तो तुम क्या बोलोगे यह ग्राउ तो बनेगा नहीं आप ग्राउंड लेवल में कैसे कर दोगे तुम्हण। यहां से यह अवाला यह ग्राउंड लेवल्स जी रहे Все जाता हूं पहले जब नहीं होगा इसलिए जर नहीं होगा वैंसलिए यह तो तुमने प्क्स कर दिया है और यहां यहां तुम ट्राजिशन भेज रहे हो अब मुझको अगला कोश्चन बताओ अगला मैंने ऐसे बना दिया तुम्हारे पास वही तीन लेवल यह इलेक्रोनिक लेवल है तीन और इनके अंदर यह क्या है मेरे वाइब्रेशनल लेवल से यह वाले मेरे पास क्या है अब मैं कैसे करवा रहा हूं अब ट्रांजिशन कुछ ऐसा हो रहा है देखो यहां से मैंने यहां बेज दिया मुना जीरो पर यहां से मैंने यहां बेज दिया यह वाला यह वाला लो यहां से मैंने यहां बेज दिया यह वाला इस बार देखो अब जो तुम ट्रांजिशन करवा रहे हो जो भी ट्रांजिशन करवा रहे हो मतलब है उसमें तुमने एक को फिक्स करना है इसमें क्या करना है दूसरे वाले में किसी एक को फिक्स करना है किसी को भी कर दो माली जी एक को चेंज रखना है एक को फिक्स करना है एक को चेंज करना है एक को फिक्स करना है वह जbil पूपर से जब लाइन बेज रहे हो तुम यहां से यह बेज रहे हो ऐसे यह वाली लायन से इसे इस्वाली लाइन से इसमें देखो इसमें तुम कैसे लिखोगे अब देखो यहाँ V-dats फिक्स है वरीय डेर्श तो क्या कर दिया और फिक्स कर दिया और वीय ड manifestation में है प्रोग्रेशन में और Vibration Core in electronic transitions में सारे rule क्या होते हैं valid होते हैं मतलब सारी transitions आपको शो होती है सारी कि सारी क्या होती है शो होती है यह बात बोल दी मैंने अब मुझको यह बताओ कि इसमें कौनसे fix कौनसा valid लीड होगा कौन सा नहीं होगा इसके अंदर बताना मेरे को फर्स्ट है मेरे पास कि वी डेश जीरो कि वी डेश वन कि वी डेश टू यह ओप्शन ए है यह ओप्शन बी है यह ओप्शन सी है और यह लुक्त मेरे यह ओप्शन दी है ओल ऑल ओफ्फ दीज बताईये का पटावर्ज से कौन सा होगा क्या होगा वाल पतावर्फ तर यह करिए का कौन सा होगा रही जल्दी से अंसर कर दो इसमेंजे कि कौन सा इसका होगा सही यह तैप कि ए बी सीडी में से कौन सा वेलिड होगा कौन सा नहीं होगा जल्दी से अंतर करो कि डी आ रहा है डी आ रहा है डी आ रहा है अगर यहां देखेंगे हम अगर बात करें वी डेश और वी डबल डेश की प्रोग्रेशन और फिक्स की ओल ओफ दी जा रहा है रहा है सब्सक्राइब्स देखों अगर मैं यहां से चला लास्ट शदी वाले में यह वाल रखता वी डबल देश जीरो वी डबल डेश वन वी डबल डेश ट्रोग्रों एक्साइटी में जीरों से तो ना श्टाड़ करोगे works तो यहां तो ऊपर से नीचे आ रहा है तो यहां यहां से यहां आ रहा है तो जीरो यह तो वेलिड होगा इस बार तो इस बार तो यह भी वेलिड होगा यहां यह वेलिड नहीं था यह वाला यह बात समझ में आगी नहीं सबको तो यहां तो सारे के सारे वेलिड होंगे यह सम प्रोग्रेशन लाइन सबको समझ में आ गई क्या है अब चलते सिक्वेंस लाइन की तरफ कौन सी लाइन की तरफ है सिक्वेंस लाइन की तरफ दो टाइप की लाइन थी एक प्रोग्रेशन थी एक सिक्वेंस थी सिक्वेंस वाली लाइन कौन सी होगी देखो लिखो सिक्वें सेक्वेंस में देखो तो हमारे पास डेल्टा वी जो होगा डेल्टा वी उसको फिक्स रखना है डेल्टा वी को क्या करना है फिक्स रखना है क्या रखोगे fix रखोगे अगर यह मेरे पास वी डेश है सारे अलग अलग नंबर इनका कुछ भी ठीक है इनके अंदर क्या रखोगे आप इनका और इनका नंबर इनका जो गेप होगा इसको रखोगे इसको रखोगे इसको क्या रखोगे fix क्या मतलब है जैसे 0-0 रहा है 0-0 वन से वन और यह तो दूनों गप्ट रहेगा ना तुम बोल दोगे टू से टू हो रहा है तो डेल्टा वी तो यह अरए जी रहा है और जीरो भी तो क्या एक क्रूंस्टेंट है न सब्सक्राइब यह अर्वी तो कि ऑर सकते हो टोथ 2 एकुन सा नहीं है, कौन सा consider नहीं करोगे, सब की बीच में एक, ऐसा कौन सा जो consider नहीं होगा , को बोलो, आंसर करो मुणना, आंसर, को भ सकतार करो , बटा मच से, क्या होगा , बोलो 5 & 3 बिल्कुल क्योंकि सबका गेव फिक्स है 1 1 1 1 और इधर 2 है काट दो ठीक है तो यह क्या रहेंगे इसके फिक्स्ट लेवल रहेंगे यह क्या बोलोगे सिक्वेंस लाइन बोलोगे से likewise लिए सिमझ में आया लाई है यहां तक की बात सबको समझ रहे है रहे तो अब ही चीज और पूसता एक बार पूश्ट पुछा 170 घ्रीया है एक बार कोशन अचुका है जो अगला टोपिक है उससे एक बार कुशन आया एक्जाम केंदर कोसें क्या देखो तुमने अभी तक यह वाले चीज़ पढ़ी है क्या पढ़ी तुमने डिसोशेशन एनरजी का पार्ट है तुमने जो सिंपल वाला पढ़ाया है डिसो बोलते थे हमें कि molecule क्या कर जाए dissociate कर जाए उस energy को तुम क्या बोल देते थे dissociation energy यह energy का ग्राफ हुआ करता था और आपने ऐसा कराव पढ़ा था एक आपको ध्यान में हो तो अब कितने लोगों को ध्यान में है वो मुझे नहीं पता एसा कराव मैंने तुमको पढ़ाया था एसा कराव और यहां तुम बोल रहे थे आयन जो atom से molecule है वो dissociate कर जाता था और इसे तुम्हें क्या बोल दिया था dissociation energy बोला था तुमको याद हो तो इसको तुमने क्या बोला था दिया बोला था dissociation energy तुमको सबको ज्यार में होता हो अब मैं इसको प्राइम और डबल प्राइम कर रहा हूं थोड़ा सा ज्यान देना बात पर थोड़ा सा ज्यान देना बात पर देखो एक बात और सुनना जो तुमने प्योर वाइब्रेशनल पड़ा था अभी हमने जो वाइब्रेशनल की बात की थी सिंपल की वाइब्रेशनल की तो हमारे सामने जो dissociation energy जो अभी तुमारे सामने ग्राप बना हुए न उससे तुमने जो dissociation energy निकाली थी वो हम सिरफ ground state पे निकाल रहे थे वो ग्राउंड लेवल पे निकाल रहे थे वह कोई molecule जब dissociate कर रहा था तो वो ग्राउंड लेवल पे जो molecule dissociate कर रहे थे ना उनके बारे में कौन जानकारी दे रहा था हमको कोई molecule excited का मतलब क्या है यह वाले मेरे नीचे वाले लेवल हुए लेट सब्सक्राइब लेवल हुए इन molecule अभी जो dissociation energy vibrational बता रहा वो तो इनी के अंदर बताएगा नीचे वाले levels के अंदर जब हम किसी excited levels के अंदर बात करेंगे तो यहां तो molecule dissociate होगा ना यहां कोई molecule जो होगा वो टूटके अपने atoms में convert होगा elements में बनेगा तो उनके बारे में जानकारी नहीं दे रहा था कौन vibrational electronic दोनों के बारे में जानकारी दे देता है यह जो graph है यह कहां है यह vibrational ground level के लिए बात करते थे तुम यहां तुम्हारे पास कुछ level हुआ करते थे दुबारा बना देता हूं यहां यह तुम्हारे लिए levels है यह वाले क्या थे levels थे vibrational levels ठीक है मुन्हा अब इनको तुमने अलग-अलग नाम दिया हुआ था energy का इस energy को तुमने यहां से यहां तक की जो energy थी उसको क्या बोला हुआ था true energy बोला हुआ था तुमको जान में आ रहा हूँ तो d double dash वहां मैंने सिरफ d node लिख था वहां सिरफ d node और d e लिख रहा था यहां मैं इसको dissociation energy बोल रहा हूं और d node मतलब क्या बोल रहा हूं d node double prime मतलब true energy और ground level की बात कर रहा हूं ठीक है यहां तक की बात समझ में आ रही है और तुमने साथ में इसको क्या बोला था जीरो पॉइंट एनर्जी भी बोला था इसको डी double dash किया था और यह तुम्हारी इधर क्या चलती थी इंट्र न्योगलियर डिस्टेंस चलती थी अभी जो तुम levels बना रहे तो उसको नुच्छ इसे भनाएं यह वाला Stevens देख लो यह यह जो बात है यह किन के लिह निच्चे वालों के लिए इसके उपर भी तो क्या बनेगा एकसाइटेड लेवल में कुछ एकसाइटेड लेवल के लिए एक और बनेगा यह बात समझ में आ रहा है इसको तुम क्या बोलोगे यह कौनसी एनर्जी है जीरो पोटेंशनल एनर्जी कौनसी है यह जो जो अब देपो अब एक बात आं से सुनना जब तुम किसी मोलिक्यूल के अंदर जैसे जैसे 0 point energy बिल्कुल जैसे जैसे तुम्हारे को मैंने यह बात बोली थी N का number बढ़ेगा N का number जैसे जैसे बढ़ता था level के बीच का gap गट रहा था N का number बढ़ रहा था level के बीच का gap क्या कर रहा था decrease कर रहा था तो जैसे जैसे तुम excited level में जाओगे तो तुम्हें पता है कि यहां आकर molecules क्या कर गए होंगे सारे के सारे excited state के अंदर dissociate हो चुका होगा molecules ठीक है तो अब तुम जैसे excited state में जाओगे N का value बढ़ेगा N का value बढ़ेगा तो जितना transitions है न जो सारा वो सारा merge करके आपको ऐसा लगेगा एक band सा देगा मंदलब एक continuum क्या होगा appear होगा आपको क्या होगा continuum appear होगा continuum continuum बोल सकते हो continuum बोल सकते हो continuum क्या हो वो यह है कि यहां से लेकि यहां तक की energy अब तुमको सेम नजर आएगा सारे bend ground level वालों से लेके excited level वालों के बीच का gap जैसे कम होगया तो आपको इसा लगेगा कि एक continuum सा अपियर होगा इसको क्या मोल दोगे mu continuum यह आपको exam के अंदर दिया होता है question अब mu continuum कौन सा exam यह कौन सी value होगा आपको ओगे एसा point ऐसा point जहां molecule क्या कर जाए dissociate कर जाए इन atoms in excited state लिख लो mu continuum कब अप्यवर होता है the point the point at which वो पॉइंट जहां मोलीक्यूल क्या कर जाए डिसोशेट कर जाए इस इन एक्साइटिड स्टेट कैसे सर्फ देखे सुनिए मोलीक्यूल तो यहां भी डिसोशेट कर गया था मोलीक्यूल तो यहां भी डिसोशेट कर गया था इसलिए तुम इसको क्या बोल रहे थे एक्साइटेशन एनर्जी बोल रहे थे यहां तक वही लास्ट टाइम हमने जब सिंपल वाइब्रेशनल पढ़ा था ना अब जिस मुन्ना ने लास्ट वाली क्लास से देखे होगी उसक समझ में आ रहा होगा कि यहां से यहां वाला जो लेवल था यह हमने सिंपल वाला तो पढ़ा था ना एक डाइग्राम तुमने सब ने पढ़ा होगा वाइब्रेशनल के अंदर वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ते हो तो यह सब ने यह ग्राप पढ़ा होगा यहां तुम dissociation energy इसका numerical भी मैंने करवाया था मैंने continuum किसको बोला है molecule जब यह continuum है यह complete यहां से लेकर यहां तक का मैंने का कि जब molecule कहां dissociate हुआ excited state में यह dissociation किसका है यह तो excited state में है अगर यह ground level वाले है तो यह excited state वाले कैसे यह वाले levels यह जो levels है यह तो excited level के level है ना excited electronic level के अंदर vibrational levels है कितने लोगों को यह wording समझ में आ रही है पहले तो यह बताओ confusion तो नहीं है जल्दी बोलो यह फटा फ़र से पहले तो यह बत बताओ question कैसे आएगा वो भी बताओंगा molecule dissociate to excited state is called continuum बिल्कुल जब molecule कहां dissociate तो यह भी हुआ था पर वो ground level में हुआ था जब excited state में dissociate हो जाता है तो वह नीचे से लेकर उपर तक का जो आएगा आपने पास मामला उसको क्या बोलोगे continuum बोलोगे कलियर होगी यहां तक की बात अब देखो question कैसे आएगा formula कैसा था question आया कैसे था यह जो week continuum है इसको कैसे कैसे लिखा जा सकता है इसी पर question आया था इसी के ऊपर इसको कैसे कैसे लिख सकते हो आप बताओ बदाओ अब मुझको कोण बताएगा कैसे कैसे लिख सकते हैं लिख देखव मैं इसकी दो तरह से Moral मिल देता हूं इस एनर्जी को जो डिफ्रेंस है इसको इसको कौनसी एनर्जी बोलोगे इसको क्या बोलोगे इसको भी लिख लो एक्साइटेशन एनर्जी जिसको लिखा इसको क्या लिखोगे इसको यह लिखोगे एनर्जी डिफ्रेंस है यह क्या है एनर्जी डिफ्रेंस है एनर्जी बिटुइन, ground state atoms, बात द्यान करना, atoms लिकराओ, ground state atoms and excited state atoms, excited state atoms, क्यों, देखो, यहाँ atoms बन चुके था न, molecule यहाँ, dissociate हो चुका था, इस position पर, इस position पर, molecule dissociate हो चुका था, यहाँ भी, molecule dissociate हो चुका था, वो excited state था, यह ground state के थे, तो अब atoms के बीच की जो energy, acid drum आपको लिख्की भी मिलेगी आप्टर डिसोशेशन इन एक्साइटिट स्टेट मर्जिंग इसका अब देखे यह आपको स्टेट्मेंट में लेंग्वेज ऐसे भी दे सकता लिखके डिफ्रेंस इन ग्राउड स्टेट एंड एक्साइटिट स्टेट एक्टमस के बीच की वेल्यू इतनी है क्या बताओ फ्रिक्वेंसी कॉंटिनम की बताओ वेल्यू कितनी आईगी म्यू कॉंटिनम कितना होगा ठीक है बात समझ में आ रहा है ये वला सबको बोई आप फौर्मुला लिख लो जो यदे आपको याद मैं कॉंटिनम ऐप सब्कराओ थि मुर्वोगे ईक्साइटिटेट एक्साइटिड डे अक्साइटिट करोगे one ट इसको ऊपर तक रखो यहां तक क्योंकि डिसोशेट पर ना नीच्छे तक नियुकर नाइं यहां तक यह द्यान है यहां तक को यहां से आitzer यह पस्टू आपना लेवल जृआ है यह वाद यह अनर्य क Country meals वहांस यह वाली यह वाली energy मेरें प्लस यह इंच ऑल हारा यह यह वाली वैसित अहरत को टूसरा यह में सकता तुमको mu continuum की value d node 1 plus v 0 0 यह क्या है v 00 मैंने बोला d node dash एक तो यह बोला मैंने अब देखो यह दूसरा formula कहां से आया है इसके लिए तुमको क्या देगा बताओ यह दूसरा formula जो है कहां से आया है कौन बताएगा मुझको यह तो तुमें साफ साफ नजर आ रहा है यह वाला formula तो तुमको साफ साफ नजर आ रहा है कि सर मेरे को पता है कि यह वाली value हमें निकालनी है यह जो line है यह वाली निकालनी है यह black वाली जो line है यह हमें find out करनी है और एक यह वाली line है मेरे पास एक तो यह वाली इसको प्लस इसको जब करूँग dal दोनों का सम करूंगा तो भीं कोंटिनो मिल जाएगा दूसरर सम संगे लिखा ईसका सम और सथ में वी जीरो packed निए निशिएो से जीरो इका है है क क्या हूँ हैmer बोलो बोलो मुन्ना बोलो जल्दी जल्दी से कैसे कहां से क्या आया होगा जल्दी रिप्लाई करतो सारे कैसे आएगा क्या आएगा क्या बनेगा जल्दी से बोलो यार फटा फट से रिप्लाई करो कैसे आया होगा दूसरा फूर्मला इसमिर को सिंपल सी बात अगर टुम यहां से यहां film कर वाउगे जीरो छीडिरो लेंगे तो वह क्या इपने पास है फर्स्ट वाले का आरी ये बात समझ में उन्ना ये बात समझ में आई कि नहीं आई बोलो रहे जल्दी से पटा पड़से कोशन लिख लो एक कोशन कैसे आया होता देखो कोशन लिख लो कोशन कैसे पूचा गया था वी कॉंटिनम को वेल्यू तुमको दी गई थी 5 5 5 6 8 7 5 cm यह वाला दिया वा था साथ में तुमको दिया गया था एनर्जी डिफ्रेंस एनर्जी डिफ्रेंस बिट्विन एक्साइटिड स्टेट एंड ग्राउंड स्टेट एक्साइट एक्साइटिड स्टेट एंड ग्राउंड स्टेट एक्साइट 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 से कर ऊसे कर सार निकाल कर बताएंगे सब का आनसर आना चाहिए इस गोश्न इस अचुका एollar इस टोपिक से कोश्चन आ चुका है मुन्ना CSIR के अंदर करो इस कोश्चन को करो वी कॉंटिनम का वेल्यू तुमको दिया हुआ है एनर्जी डिफरेंट विट्वेंट एकसाइटिड एंड ग्राउंड स्टेट एटम के बीच के एनर्जी दी हुई है प्रिव डिसोशेशन एनर्जी ऑप ग्राउंड स्टेट आपको बतानी है कितना होगा जल्दी से बताईएगा फटापट से क्या होगा कितना लोग आंसर करेगा जल्दी देखते हैं भाई करो यार आंसर करो फटापट से फास्ट किसी का आंसर नहीं आ रहा है कौन देखा सबसे पहले आंसर मैं बेट सोल तो कर रहे हो ना कि डबल फाइव थ्री शिक्स डबल फाइव थ्री शिक्स कि देखो मैं तुम्हें बता देता हूं पहले क्या दिया हुआ है क्या तुम्हें पुछा गया है उर है और fonts da ड लोल देश यहीत लीवाल यही तो ग्राूंड लेवल के नदी डडडोंडरेटी। अरे यही तो बोल लिए है यह दो वेल्यू थी अरे यार यह ग्राप था कुछ ऐसा ऐसा ठीक है यहां से यहां तक की जो वेल्यू थी यह वाली तुमको दे रखी है यह वाली वेल्यू तुमसे पूछ रहे बस बस language वाला question था और कुछ नहीं था इस question कि अंदर क्या करना था वेलिव पूट कर लो यह बेलिव तुमको दिया है 56875 ये दिया हूए वे CassiTet कितना दिया है दोनों इस के बीचर का दिया है तुमको वनफ़ाइब इसको 25 kö COVID-19 ये आया है ठीक में इसके साथ सब्सक्राइब कर देना है कि ताली साथ सो पचास सेंटिमेटर इन्वर्स कर देना यह कोश्चन आया वा था कितना सिंपल कोश्चन है अगर फोर्मूला पता हो तो पर स्टेटमेंट देखकर इससा लगता है यही तो आया है सर बिल्कुल इस अब को फाइब डबल सेवफ क्या लिख रहे हो यह यहां फाइब बाद में लिखा हो देख लेना वह थिक है यह वाला वैल्यू देख लेना मुन्ना यह जो फाइब में लिखे है इसके अ iloique दियू हूई यह इसा और यह वहाला एसा है यह वाला वेल्ई तुम को दिया हुआ है ठीक है यह वाला वैल्ए तुम से पूछा हुआ है फुछा है यह वाला व्यलू से दोनों है वो दोनों ब्लेक लाइन वाले तुमको दे रखें दोनों दे लिए है तो अब कोश्चन भी लगा लो इसी के साथ तुम्हारा यह खतम होता है सारा मामला स्पेक्ट्रोस्कोपी का एक दम इससे बाहर नहीं जाएगा अगर तुम यह सारा पढ़ लोगे तो फोर्दा वाइब्रेशनल दो तिन कोश्चन करवा देता हूं बस फोर्दा में विवेशनल्रंमन स्प्क्त्रा एक है हम Опरनी निकलर होदर नाहीं होमॉन्यों यूपलिर ús को मैंरा दिय अनिक्मा फेола आपका इनिक्वह जानलेयं नाहीं है हमनो नुडले दी अनिक्मिक्त्षर महं थातब्स लिएव णिक्ट्षर अस्लेक्षर्ण ... और भी अससे प्त Harmonic Approximation is first option A Delta V is equal to 0 only Delta V is equal to plus minus 1 only C Delta V is equal to plus minus 2 only D Delta V is equal to 0 plus minus 1 only answer करो बे क्या होगा फटा पड़से answer करतो सारी चीजे करवा चुका हूं अब जल्दी सांसर करो फटा पड़से सर इस तरह के question आता है इजी है आया हुआ था वह question मुना आते नहीं आया हुआ था वह जितने topic करवाए हैं सबसे questions आये हुए हैं और सारे questions मेंने साथ के साथ तुमको करवाने की स्कोशिस भी किये जल्दी answer करो इसका भी अगर तुमने ये सारे physical spectroscopy के सारे lecture देखे ना तो तुमको बिल्कुल असान लगेगा एक pattern में तुमको करवाया गया है sequence में बिल्कुल इस चीज के बाद ये इसके बाद ये इसके बाद ये होका तो एक दिन एक lecture लगा लेंगे previous year question और कर लेंगे पर previous year करने का तभी मज़ा आता है कि सामने से तुम answer करो ठीक है अब तुमने अगर theory पड़ नहीं रखी हो गिर मैं question करवाँगो ना फिर कोई फाइदा नहीं है फिर तुमको पता ही नहीं चलेगा कि सर कहा line missing हो रहा है old line कहा missing हो रहा है कहा line आ रहा है जल्दी answer करो अब इस question को देखा जाए तो इसमें कुछ नहीं था पर इसकी statement देखके यू लगता है कि यार यह तो पड़ी ने रखा बस पूछा किया किया माइनस किया है दो चीज़ों को बस इसका बोलो रहे है वाइब्रेशनल रमनवाले का क्या था डेल्टा वी इकवल टू ओनली 0 बोल रहे है कि चेंज ओनली 0 का होना चाहिए फमी बोल रहे हैं सारे लेक्चर लगाने के बाद तुम गलत कर रहे हो अब तक जहां जहां बात हुई थी वाइब्रेशनल में अगर तुम को यहाद हो तो 0 से 1, V is equal to 0, V is equal to 1, यही बोलाता है, सबसे ज़्यादा intense band आता है, चेंज कितने का होता था, अगर तुम चेंज देखोगे तो हम एक को consider किया था, रमन rotational में, vibrational और रमन में मैंने यह बोला था, एक को ही consider किया था, 0 से 1 वाले को, 0 से 1 वाले को consider किया था, सिर्फ, 0 से 1 वाले को, मुना जीर, तुम एक बात बताओ मेरे को, तुमने यह कहा किया था, 1 से 1 कहा करवाया था हमने transition, rotational, vibrational में हमने कहा करवाया था, vibrational, रमन में दुन्नों में, एक साथ जब पढ़ा था, एक साथ जब कल पढ़ा था, तो कहां करवाया था, मैंने इसा कुछ करवाया था क्या तुमको, अपनी तरफ से कुछ भी नहीं लगाना तुमको, जितना तुमको बोला, उतना ही करना है बस, अपनी तरफ से कुछ नहीं करना तुमक कुछ बी कि यह देखो मैंने क्या बोला था तुमको क्या लेकर चलना था लाश्ट में बैस एक लेकर चलना था मॉस्ट इंसेंड इंटैंस्मेंड बोला था और यह सारे कोई नहीं आएंगे यह भी बोला था सिरफ एक लेकर चलना है कॉन्सा प्लस-mai-nus वाला की क्या करते हो पताने है के लिए सबको जल्दी से बुद्धी बूरा लिए प्रेक्ष्ण और आया हुआ कोशन है यह वाला भी इस यह वाला कोश्ड भी कर लू आया हुआ है आज कोश्चन कर लो ताकि पात में छोरी देखोगे तो साच में मिलेंगे तो बाद में कोई बाद मेंदेखेगा उसको समझ में आएगा अब इसzar Public कॉछन को सारे ज्यान से करना काई दार स्वाइब रेस रत बाइबरेस्णल था सबुस्क्राइबरेसक्तव अब वी शक्राइब मंग अभी तूमको एक चीज और दिख बता कफ़ह अरज सब्सक्राइब लिखा होगा हार्मोनिक का ऐख़ को पार्मोनिक क्सेंट तत्ते पेट संसक्राइब में को ये वह कॉशन guessed ये ने तोमिक ये आरk ग quéad क मैं और स्परेटिट भाइब 41 3 centimeter inverse ठीक है it's n harmonicity n harmonicity omega e x e आ रहा था formula में याद आ गया is 14 centimeter inverse आपको दिया गया है the value अब देखलो the value of omega e पूछ रहा है 3 centimeter inverse साथ में क्या पूछ रहा है and first overtone पूछ रहा है first overtone first overtone आप से पूछ रहा है of this molecule of this molecule जल्दी soul करना start कर दो respectively भी है last में ठीक है color change करके लिखता हूं यह वाला A लिख को 2143 and 4286 असान सा question है अगर कोई करोगे तो भाई तुमारी मर्जी है 4286 C है 2157 434 D है तुमारे पास है 2157 2771 एंड 42, 58 बताओ भई पहले तो यह देखो calculation को छोड़ो तुम्हें question समझ में आ रहा है की नहीं आ रहा पहले तो यह तर आप एक PYQ का session करा दोगे क्या एप पर हमिट equation का है हमिट equation करवा देंगे दिए हमिट equation का दो-तीन वार आया हुआ question कैंद दो बार के आस पस्दो से तीन वार आगया हमिट equation का question कि इसका answer करो भई और कोन करेगा फटा बट से पहले तो जिसने लेक्चर देखा होगा वह इसका आंसर कर सकता है देखो दो जीरो से one की बात कर रहा पहली बात तो यह है मतलब यह है अगर तुमारे पास the लेवल ने यह एगर आपके पास चीरो यह अगर आपके पास 0 is तो वी वन तक है यह वाला यह वाला और यह 0 से 1 वाले को हम क्या बोलते हैं fundamental vibration बोलते हैं fundamental क्या बोलते हैं fundamental और fundamental का value तुमको याद हो गया होगा omega e minus 2 omega e x e यह वाद सब को याद हो चुकियों नीचे यह तक 2 omega e x e यह वाली value सब को याद हो जानी चाहिए बहुत बाहर आया है fundamental मेंटल बेंड का अगर तुमने ना वाइब्रेशनल अब यह कोश्चन कहां से है फ्योर वाइब्रेशनल में जब हमने पढ़ा था ना वहां से यह कोश्चन कितने लोग आंसर करेंगे देखते हैं अब तुमको यह भी बता दिया बस पूच्छा है क्या है पहला तो पूच्छा है ओमेगा एक की वेल्यू पूच रहा है सर 2171 एंड फर्स्ट ओवर्टोन 4258 बहुत बढ़िया पारूल डी आ रहा है पारूल का एकदम सही बहुत ही बढ़िया एकदम जबर्दस्ट अब समझ लो को कॉश्चन को कैसे करना था अगर नहीं पता तो आप निकाल के देख सकते हो कैसे एनरजी का फोर्मूला तुमारे पास पता होगा उसमें एक बार जीरो पूट करना एक बार वन पूट करना और कोश्चन को बहुत लंध लेंधी कर लेना ठीक है एकजाम के अंदर ठीक है क्योंकि तुमको तो इस चय को थे मैं तो नुमिदरें कैमिता इस यहां से तुम्हारे पास वेल्यू आजैएंगी किमेहस्टीम पास कितना उगया और को वेल्यू तुमको दे रखी है 14 ओमेगा यी माइनस तो कितना आजाएगा 143 कितना आजाएगा इसको एड करोगे तो कि जल्दी से एड करके बताओ फटापट से कितना आएगा तू ओमेगा यह तो अठाइस एड कर दोगे ओमेगा इस उकल टू वन फोर त्री प्लस तू हो छुँखार यह हम Giant 1211 एक हम लास्त में बस तो यह हो जाएगा अंसर ऑप दूसरा अब यह वाला पोर्शन कैसे निकाल हो गहिए कर द ऑट तो यह जह ता यह वर्ष्ट ऑश्ट ऑवर्ट ऑवरटर्न तुम्हारे पास क्या होता था प्लस माइनस वन प्लस माइनस टू प्लस माइनस थ्री प्लस माइनस पॉर सोवन और इसमें मैंने डिफरेंट डिफरेंट बोला था कि जीरो से जीरो तो क्या हो गया मेरे पासे जीरो से वन तो क्या हो गया फंडामेंटल हो गया जीरो से तो हो 0 से 0 हो नहीं सकता 0 से 2 ही हो गहाँ पड़ेगा 0 से 2 के लिए मैंने delta e का एक journal formula लिखवाया था किसी भी overtone के लिए निकालना हो 0 से n के लिए 0 से n लेवल पे किसी के लिए निकालना हो तो उसके लिए formula तुमको मैंने लिखवाया था n omega e minus n into n plus 1 omega e x e यह journal formula तुमको लिखवाया था बस अब value put कर दो अब की बार हमारे पास n का value कितना है 2 है first overtone बोल रहा है तो n का value किया है 2 है 2 omega e minus n कितना है 2 2 plus 1 omega e x e अब यह value तुमारे पास सारी आई चुकी है सारी value तुमारे पास आचुकी है कितने मुन्ना लोगों को यह question समझ में आया पहले तुछ यह बताओ सर एक बार यह डवल्यू एस फीमेल की बता सकते हो कब तक दे सकते हैं क्या मुन्ना क्या कह रहे हो अभी तक ऐसा कोई notice नहीं आया है मुन्ना मुन्ना अभी तक कोई notice आया नहीं है जैसी notice आएगा आपको बता दिया जाएगा अब अपनी तरब से कुछ भी बोल देंगे उस चीज का क्या ही logic है अब मैं कह दूँ का हाँ इसा तो relaxation होगा देंगे अब वो कह रहें कि हम तीन बार exam करवा देंगे ये करवा देंगे अभी तक मुझे तो उसकी उमीद नहीं लग रही आशू अभी तक तो उसी की उमीद नहीं लग रही अगर ये निकल जाता है दिसंबर के फर्स्ट वीक तक नहीं आता तो ये मान के चलिए कि जनूरी में ओना मुस्किल हो जाएगा के क्लियर हुआ भी ये वाला कोश्चन सबको कि एक कोश्चन और कर लो एक कोश्चन और लगा लो जो यार दल्दी से पड़ापड़ से कि इस कोश्चन का आंसर करना सेम इसी पैटरन पर कोश्चन है अगला सेम इसी पैटरन के उपर है बस इस बार तुमको समझनी है दो ट्रम समझानी है इस कोश्चन से मैंने तुमको दो चीजे बतानी है इस कोश्चन से बस वही देखनी है क्योंकि इस बार उसने लिखके नहीं दिया है vibrational the vibrational frequency vibrational frequency and and harmonicity and harmonicity constant देखो इस बार कुछ अलग दिया उसने तुमको ओफ एन अलकली मेटल ओफ एन अलकली मेटल है लाइड are 300 cm inverse and 0.0025 respectively respectively the position क्या बताना आपको दा पोजिशन दा पोजिशन इन सेंटिमेटर इन्वर्स सेंटिमेटर इन्वर्स के अंदर पोजिशन बतानी है वो फिट से कि फंडामेंटल मोड एंड फस्ट ओवर्टोन और एंड फस्ट ओवर्टोवन और रिस्पेक्टिवली कि फस्ट ओवर्टोन एंड फंडामेंटल बोंड जल्दी से बताईएगा फटा फट से क्या ट्रम समझ में आई जो जो लिखके दिये इसने जल्दी से ओप्शन लिख देता हूं ठीक है कि आप कि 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 पॉइंट है यह बीच में ठीक है 604.5 और डी है तुम्हारा कि बोलो भई कि पहले तो तुमको दो चीज़े समझ में आनी चीए सर आपके टोपिक के लेक्चर का प्लेलिस्ट बना हुआ है कंप्लीट टोपिक का जो आप करवाते हैं कुछ का प्लेलिस्ट बना हुआ है सबका बना हुआ है एक एक टोपिक का प्लेलिस्ट है रभिना एक एक टोपिक का प्लेलिस्ट है और कंप्लीट बना हुआ है कारबिन का है तो अलग बना हुआ है ESR का है तो अलग बना हुआ है हेट्रो का है तो अलग बना हुआ है सब का बना हुआ है अलग-लग टोपिक का बना हुआ है अब पहले मेरी बात सुनो यहां क्या बोलता है वो दो चीजी इस कोशे़न में समझने वाली है वो समझ लो अगर तुम्हें कहीं एन-हर्मोनि सीटी लिखके देता है एन हर्मोनिसिटी जैसे लास्ट वाले कोशन में देखो तुमको क्या लिखके दिया अगर यहां एन हर्मोनिसिटी लिखके दिया था तुमको यह बाद ध्यान करना देखना ध्यान से एक बार इस कोशन में तुमको क्या लिखके दिया वाला एन हर्मोनिसिटी बट इसने bracket में लिख दिया था तो तुमको दिक्कत नहीं हुई तुमको पता चलिए कि किसके बारे में बात कर रहा है formula तुम्हारे सामने था तो तुम्हारे पास इस बार क्या दे रहा है n-harmonicity constant बोल रहा है क्या बोल रहा है n-harmonicity constant बोल रहा है बस यह difference पता ना चाहिए statement में, question बदल जाएगा पूरा, बाकी तो सारा same question है, बाकी तो question क्या है, डिट्टो एकदम same है, बाकी तो question में कोई difference नहीं है, कोई भी वस value का change है, mathematical change है, सिर्फ, बाकी तो first overtone वही होगा, 0 से 2, और fundamental वही, omega e, minus 2, omega e, xe, बस यहाँ तुमको यह दिया हुआ है, अलग लग इसने, इस बार xe का value दिया है, बिल्कुल answer क्या आ रहा है, b आ रहा है, बिल्कुल सही, b क्या होगा, right answer होगा, बोलो यार, समझ में आया है क्या ही, सभी मुन्ना लोगों को समझ में आया question यह वाला, same वेशा ही question है, जैसा पहले वाला है, लिट्टो सहीम एकदम, कोई difference नहीं है, एक question और कर लो, यह भी आया हुआ, simple question है यह वाला, लास्ट आज के लिए, दा मोलिक्यूल, बैट, विल्चो, रमन स्पेक्ट्रा, रमन स्पेक्ट्रा, रमन स्पेक्ट्रम, रमन स्पेक्ट्रम बटनोट, नोट आई-र स्पेक्ट्रम, आई-र स्पेक्ट्रम, अमंग दा फोलोईंग, H2, HCL, BRCL, BACS2, बोलो बे, जल्दी से अब फटा फटा से आंसर करें, करें, बोलो बटनोटरम, अला इतक्रम, अर विल्दीENTS, करें, नोटनोए FOR रमन स्पेक्ट्रा, रमन स्पेक्ट्रम,ई-र स्पेक्र धिल्दीन स्लिक्ट्रम, में ब cuálह में, लिल्दीन स्पेक्ट्रम्, विल्दीन न energy का कात्याई Northwestern थ cumaeval कोंएम. कि बोलो मुन्ना क्या होगा अंसर जबिना चेक करना मिल जाएगा प्लेलिस्ट वगेरा सब बना हुआ है तो इसी के साथ तुम्हारा ये रोटेशनल वाइबरेशनल सब खतम हो गया है आज कैसा मैसूस हो रहा है बहुत लंबी कलासी चली है जाकर फाइनली हमने इस एक टोपिक को दी एंड कर दिया है जल्दी से दो कि काफी इंपोर्टेंट है फिजिकल स्पेक्ट्रोस कोपी अगर आप सारे लेक्चर्स देखते हो तो पीवाई क्यू अगर हो सुका तो मैं एप के प्रिविश यह कोश्चन पता भी चल जाएंगे कैसे कैसे पूच्छे हो गया अभी बहुत से कोश्चन बाकि है जैसे रोटेशनल से हुआ रमन रोटेशनल से हुआ एक पी को बरांच से आता है पी को आर वाले स्टोक एंटी स्टोक्स लाइन्स के नहीं किये स्टोका नहीं किया ठीक है बिल्कुल आंसर सबका ठीक है तो यह तुम्हारा हुआ दी एंड इसी के साथ भई यह सिंपल साही पता रहे इसमें कोई डाइपल मूमेंट भी चेंज नहीं होगा तो आई यार तो एक्टिव हो गया आई यार एक्टिव होगा तो भई रमन रम प्रिकल स्पेक्ट्रोस्कोपी को आज दी एंड कर दिया हमने जो अमों मोलिकुल एक्टम बिल्कुल है कैसा लग रहा है जो लोग लगातार जुड़े रहे लगातार जुड़े रहे जैसे कि पारूल पंवी वर्मा सबसे लगातार कंसिस्टेंटली सारे लेक्चर देखती रही लाइव क्लासिज में प्रिति है जो कि आज एंडिंग वाले दिन में है नहीं उसने लगबग सारे लेक्चर अटेंड किया है तो अराउंड राउंड यह आपके लेक्चर मेरे क्याल में हो गए 15-16 लेक्चर के आसपास हो गए होगे कम्प्लीट इसमें सारा रोटेशनल वाइब्रेशनल क्या-क्या डिसकस किया है वो बता देता हूं समरी जो बाद में जुड़ा है अगर देखना चाहे तो देख सकते हैं पहले सबसे पहले पूरा रोटेशनल खतम किया है रोटेशनल रोटेशनल के बाद नेक्स्ट टोपिक देखते हैं अभी क्या आएगा नेक्स्ट टोपिक सोच रहा था मैं कार्बो केटाइन को खतम करवा दूँ क्योंकि इंटरमीडियर का सारा एकदम सिक्वेंस हो जाएगा कार्बो केटाइन को सोच रहा था पर हो रोटेशनल खतम हो चुका है vibrational करवा चुके इसमें vibrational rotational plus vibrational दोनों cover कर लिया है Raman spectroscopy आया फिर Raman के बाद हमने rotational plus Raman किया उसके बाद vibrational plus Raman किया और बाद में Raman plus vibrational rotational सारे एक साथ किये और last में हमने ये mutual exclusion principle वगेरा ये सब किया 18 सर बिलकुल जी complete हो गया ये सारा तुमारा the end हो गया इसकी तरफ से अब सिरफ PYQ बचे है कुछ तो PYQ मैंने साथ की साथ करवा ही दिये तुमको ठीक है तो एक काफी लंबा topic होता है physical जैसे देखो organic की spectroscopy की बात करते हैं वेसे ये भी अपने आप में बहुत बड़ा इसको हमने क्या गर लिया आज complete किया कैसा लग रहा है जो मुणना लोग लगतार देख रहे थे कार्बिन को कर लेना कार्बिन कर लोगे ना कार्बिन करने बाद तुमको अइसा लगेगा कि और गेनिक का तो चीक करते हैं फिजिकल का स्टार्ट कर देंगे गेट में साइध फेज इकलिवरी आता है उसको देख लेंगे कि पर फेज इकलिवरी आता है गेट के अंदर तो जिसने लगातार देखा होगा किसी को फाइदा जुरूर मिलेगा अगर आप करके जाओ इतना भी करके चले जाते हो ना अब यह लेक्चर हो चुके है तो आप इनको देख सकते हो जब भी आपना फ्री टाइम हो कंप्लीट ठीक है और हो सकेगा तो मैं प्री वाई-क्यू के लिए आपको पता यह थोड़ा सा और आपको बेनीफिट मिलेगा अगर पीवाई-क्यू करेंगे तो अधिक है बिल्कुल करेंगे पारूल कर लेंगे शाम को चशै बजे एप के उपर मिलेंगे शाम को चैबजे और यह पकी उपर तुमको पता है अपना क्या चल रहा आ करेंगे हैं इसके सोर्ट नोट्स कैसे बनाए प्लीज फिजिकल मॉलेकुलर इसके सोर्ट नोट्स में सिरफ आप क्या करिए एक तो सेलेक्शन रूल लिखिए एक इनके फॉर्मूले लिखिए ठीक है जितनी चीजे जो इंपोर्टेंट रहा सिरफ वही रखिए एक इनका इसम फॉर्मूला त उसके 45 फोर्मूले जे मेchn जो पॉपुलेशन रेश्यो के में आए निकरीज़ करने पर नुपूर्मुला उनके बीच का देफरेंस तो तुमको पता है V 0 से 1 के बीच में तो इसको तुमको याद हो गया omega e minus 2 omega e x e ठीक है तो यहां क्या करना है यह चीज़े ऐसी याद रखनी ऐसा नहीं कि मैं 0 energy इसकी energy निकालोगा इसकी energy निकालोगा फिर मैं delta e निकालोगा तो वह बहुत लंबा प्रोसेस हो तो एसी एसी जो चीज़े हैं उनको एक जगा अपना लिख लो उनी को देखना एक्जाम के टाइम मस्वाश के ओके धन्यवाद आप सभी का थेंक्यू सो मच मिलेंगे अब शाम को 6 बजे एप के उपर और यह special classes में आपके लिए क्लासी चलती है जी ओसी के 15 लेक्चर हो चुके है एरोमेटिसिटी और एसीड बेस केमेश्ट्री बचा हुआ है जी ओसी के अंदर इंडक्टिव आलमोस्ट खतम हो चुका है और आज आपके लिए क्या रहेगा कोश्चन सीरीज रहेगा इन और्गेमिक का थेंक्यू सो मच